हेलो बच्चों, इस सेशन में हम लेंगे जीएसटी का असेसमेंट एंड ऑडिट चैप्टर। इससे पहले मैं आपको एक चीज क्लियर कर देता हूं, ये थियोरेटिकल चैप्टर है, आपका क्या कहना है? सर चैप्टर चाहे थियोरेटिकल हो चाहे प्रैक्टिकल हो, हम एग्जाम के लिए कुछ भी कर सकते हैं। तो अगर आपका ये एटीट्यूड है तो बहुत कम समय में हम ये चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे। पहला टॉपिक लेते हैं सेल्फ असेसमेंट का। देखो ये पढ़ने की जरूरत नहीं, आपको पहले से पता है। मुझे खाली आप इतना बता दो, जीएसटी में कोई भी रजिस्टर्ड पर्सन होता है तो वो अपनी एवरी टैक्स पीरियड की टैक्स लायबिलिटी कैलकुलेट करके रिटर्न्स लगाकर पेमेंट करता है कि नहीं करता? यस सर करता है। इसी प्रोसेस को बोलते हैं सेल्फ असेसमेंट, पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। बात करते हैं प्रोविजनल असेसमेंट की, ये क्या होता है? ध्यान से सुनना, आप मुझे खाली इतना बताइए, जीएसटी निकालने के लिए, जीएसटी कैलकुलेट करने के लिए आपको ऐसी कौन सी दो चीज चाहिए? सर एक तो सप्लाई की वैल्यू चाहिए और उस सप्लाई पर कौन सी जीएसटी की रेट अप्लाई करेगी वो रेट चाहिए। अगर ये दोनों निकल जाए तो वैल्यू पर हम रेट अप्लाई करके जीएसटी कैलकुलेट कर सकते हैं। और अगर मैं आपसे ये कहूं कि अगर आप इनमें से कुछ निकाल नहीं पा रहे हैं तब, तब होगा आपका प्रोविजनल असेसमेंट। ध्यान से सुनना, taxable person is unable to determine, number A value नहीं निकाल पा रहा वो अपनी सप्लाई की, नंबर बी वो जीएसटी क्या रेट उसको अप्लाई करेगा वो नहीं पता कर पा रहा है। ऐसे केसेस में लॉ कहता है आप प्रोविजनल असेसमेंट के लिए अप्लाई कर दीजिए, इलेक्ट्रॉनिकली एप्लीकेशन देके और रीजंस बता दीजिए। चलिए सर यहां तक समझा। अब प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा? सर सिंपल, अगर हमने अप्लाई किया तो वो हमको अलाउ करेगा, तो यही देखो लिखा हुआ है, प्रॉपर ऑफिसर एक ऑर्डर इश्यू करेगा और आपको अलाउ कर देगा, प्रोविजनल बेसिस पर टैक्स का पेमेंट करने के लिए अलाउ कर देगा, लेकिन उसमें वो इंडिकेट करेगा अपने ऑर्डर में दो चीजें, आपको भी पता है क्या इंडिकेट करेगा। आपको प्रोविजनल असेसमेंट क्यों करना पड़ा था, या तो वैल्यू या रेट नहीं निकाल पा रहे, प्रॉपर ऑफिसर ऑर्डर में आपको एक इनिशियली क्या वैल्यू लेनी है क्या रेट लेनी है प्रोविजनल बेसिस पर वो बता देगा। फाइनल असेसमेंट में अभी टाइम है, वो प्रोविजनल बेसिस पे ये बता देगा आपको क्या वैल्यू और रेट लेनी है। एंड नंबर बी, आपको बॉन्ड अमाउंट भरना पड़ेगा। क्यों सर? क्योंकि प्रोविजनल असेसमेंट के बेसिस पर जो आप टैक्स पे करोगे वो हो सकता है फाइनल असेसमेंट में जो टैक्स आएगा उससे कम होगा, तो फिर आपका जो डिफरेंस टैक्स है उसके लिए उनको डर है कि कहीं आप भाग नहीं गए, इसलिए आपसे वो भरवाएंगे बॉन्ड अमाउंट, और उसमें लेंगे आपसे बैंक गारंटी के फॉर्म में सिक्योरिटी, बीजी को बोलते हैं बैंक गारंटी। सर कितने वैल्यू की सिक्योरिटी लेंगे? Up to 25% of total bond amount, जितने का बॉन्ड अमाउंट उसके 25% तक की आपसे ली जाएगी बैंक गारंटी। तो सर यहां तक तो समझ आ गया, हम अप्लाई करेंगे, प्रॉपर ऑफिसर हमको अलाउ करेगा। अब बात करते हैं फाइनलाइजेशन ऑफ प्रोविजनल असेसमेंट का टॉपिक की। हमने अप्लाई किया, वो अलाउ किया, अब वो फाइनल करेगा। ध्यान से देखना, proper officer final order pass करेगा 6 मंथ में। कब से? From the date of communication of order of provisional assessment. मतलब आज अगर प्रोविजनल असेसमेंट का ऑर्डर पास हुआ है, वहां से 6 महीने में फाइनल असेसमेंट का ऑर्डर पास हो जाएगा। ध्यान से सुनना, अब इंपॉर्टेंट चीज ब्रैकेट में देखो, अब on sufficient grounds plus 6 month maximum extension देगा जॉइंट कमिश्नर एडिशनल कमिश्नर। मतलब 6 महीना जो पहले था उसमें और 6 महीना एड ऑन हो जाएगा, जॉइंट कमिश्नर एडिशनल कमिश्नर अगर एक्सटेंशन दे दो, प्लस इसका मतलब और एक्सटेंशन है, further maximum 4 years by the commissioner. Commissioner और आगे 4 साल बढ़ा सकता है। शॉर्ट में लिख देता हूं, आप ऐसा लिख लो, 6 month plus 6 month plus 4 Y.
मतलब सिंपल, इनिशियली छह महीने का टाइम लिमिट दिया गया फाइनल असेसमेंट ऑर्डर पास करने का। अगर उस छह महीने में सफिशिएंट ग्राउंड से कि ऑर्डर पास नहीं हो पाया तो वो और छह महीने तक के लिए एक्सटेंड हो जाएगा, but joint commissioner additional commissioner extension देगा। और अगर उस सिक्स प्लस सिक्स में भी काम नहीं हुआ तो कमिश्नर आपको और फोर इयर्स का एक्सटेंशन दे सकता है सफिशिएंट ग्राउंड्स पर। आइए आगे बढ़ते हैं। अब आप मेरे को एक बात बताइए, ये जो फाइनल असेसमेंट ऑर्डर पास हुआ है इसमें ध्यान से सुनना, जो प्रोविजनल असेसमेंट का टैक्स है उसके कंपैरिजन में टैक्स ज्यादा या कम आ सकता है कि नहीं आ सकता? यस सर, बिल्कुल आ सकता है। अगर ज्यादा आया तो डिफरेंस हमको पे करना होगा, और अगर फाइनल असेसमेंट में टैक्स कम आया तो डिफरेंस का हमको रिफंड मिल जाएगा। यहां तक आप बिल्कुल करेक्ट हो, यहां कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम अब आएगी, अगर एक्स्ट्रा टैक्स पे करना तो उस पर भी आएगा इंटरेस्ट, और अगर आपको रिफंड मिल रहा है तो उस पर भी आएगा इंटरेस्ट। वो इंटरेस्ट का प्रोविजन को समझाना, आइए देखते हैं। अगर प्रोविजनल असेसमेंट से फाइनल असेसमेंट का टैक्स ज्यादा आ रहा है, ध्यान से देखो, हायर है फाइनल असेसमेंट का टैक्स, तब he shall be liable to pay interest, आपको इंटरेस्ट पे करना होगा। रेट देखो 18% पर एनम की रेट लगेगी, जीएसटी में वही है वैसे भी। Tax due to be paid और मल्टीप्लाई करना जितना टैक्स आपको और पे करना है, और मल्टीप्लाई पीरियड। अब पीरियड क्या होगा लॉजिकली सोचिए, जिस टैक्स पीरियड का ये मेरा ओरिजिनल लायबिलिटी है उस टैक्स पीरियड का जो टैक्स पे करने का ड्यू डेट होता है, उस ड्यू डेट से लेके जब तक मैं पे नहीं कर देता तब तक के पीरियड का आएगा इंटरेस्ट। सर एग्जांपल देखिए बताइए, मई मंथ का कोई सप्लाई था, उसकी टैक्स लायबिलिटी कब आती है? नॉर्मली बीस जून को, तो ट्वेंटी जून को आपकी टैक्स लायबिलिटी थी, ट्वेंटी फर्स्ट जून से इंटरेस्ट लगेगा जब तक आप पे नहीं कर देते तब तक। हो गया सिंपल। बात करते हैं अगर प्रोविजनल असेसमेंट का टैक्स कम आया फाइनल से तो आपको रिफंड मिलेगा। अब ध्यान से सुनना, उस पर इंटरेस्ट मिलेगा, वो बहुत खतरनाक है। रेट सिक्स परसेंट है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, और अमाउंट जो रिफंडेबल है वही होगा अमाउंट। पीरियड ही में खेल है। पीरियड समझने से पहले एक चीज समझ लीजिए, जैसे ही प्रोविजनल असेसमेंट के बाद फाइनल असेसमेंट आता है और पता चलता आपको टैक्स का रिफंड मिलेगा, तो ऐसे आपको इंटरेस्ट नहीं मिलता। पहले आपको रिफंड के लिए अप्लाई करना होगा। रिफंड के लिए, रिफंड का एप्लीकेशन देने के बाद, ध्यान से सुनना, रिफंड का गवर्नमेंट को एप्लीकेशन देने के बाद गवर्नमेंट आपसे 60 डेज का समय लेगी कि आज आपका एप्लीकेशन हमको मिला, हम 60 डेज में कोशिश करेंगे आपको रिफंड दे दे। अगर हम नहीं दे पाए तो आपको उस 60 डेज के बाद जो सिक्सटी फर्स्ट डे आएगा वहां से इंटरेस्ट मिलेगा जब तक आपको रिफंड नहीं मिल जाता। इसका मतलब आपको पहले रिफंड के लिए अप्लाई करना है और गवर्नमेंट वहां आपका 60 डेज तक का समय ले लेगी। अगर उसमें रिफंड मिल गया तब तो कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन उस 60 डेज में भी इंटरेस्ट नहीं मिला तो उस 60 डेज की एक्सपायरी के बाद जो सिक्सटी फर्स्ट डे आएगा वहां से लेकर जब तक आपको हम रिफंड नहीं दे देते उस पीरियड का इंटरेस्ट देगा गवर्नमेंट। इतना ही है यहां पर। नेक्स्ट टॉपिक हमारा स्क्रूटनी ऑफ रिटर्न्स। ध्यान से समझना, आप जो जीएसटीआर थ्री बी वगैरह लगाते हैं, प्रॉपर ऑफिसर आपके रिटर्न को स्क्रूटनी में ले सकते हैं। अब आप पूछेंगे क्यों? प्रॉपर ऑफिसर के पास मान लीजिए आपसे रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन उसके पास है, तो उसको उसकी करेक्टनेस वेरीफाई करनी है। हाँ मेरे पास आपसे रिलेटेड टैक्स पेयर से रिलेटेड ये इंफॉर्मेशन है और उसने रिटर्न में ये इंफॉर्मेशन दिखाया, अब वो दोनों को कंपेयर करेगा।
हो सकता है उसको कुछ डिस्क्रिपेंसी मिल जाए। इसीलिए देखो क्या लिखा है, return furnished by the registered person may be selected for scrutiny by proper officer. Proper officer के पास पावर है कि आपके रिटर्न को स्क्रूटनी के लिए सेलेक्ट करें। क्यों? To verify its correctness with reference to the information available with PO, with him मतलब पीओ। प्रॉपर ऑफिसर के पास आपसे रिलेटेड जो भी जानकारी है उससे वो वेरीफाई करने के लिए आपके रिटर्न को स्क्रूटनी में सेलेक्ट कर सकता है। अब नोटिस देगा वो आपको, कब देगा? अगर उसको कुछ भी डिस्क्रिपेंसी गड़बड़ मिली तो वो आपको नोटिस देगा, इश्यू करेगा नोटिस। ध्यान से सुनना आगे, आपसे एक्सप्लेनेशन मांगेगा और मैक्सिमम टाइम देगा 30 डेज का। मतलब प्रॉपर ऑफिसर आपको नोटिस सर्व करेगा और वहां से वो 30 डेज का टाइम देगा कि टू फर्निश एक्सप्लेनेशन। आगे समझना, रिप्लाई टू नोटिस, मेरे पास नोटिस आया तो मैं उसका रिप्लाई दूंगा। रजिस्टर्ड पर्सन में नंबर 1, या तो वो डिस्क्रिपेंसी एक्सेप्ट कर ले एंड पे कर दे टैक्स विद इंटरेस्ट और पीओ को इन्फॉर्म कर दे, खत्म कहानी, सिंपल। मेरे को डिस्क्रिपेंसी बताया, मुझे रियलाइज हुआ हाँ यार गलत बात तो सही है, मेरी गड़बड़ हुई है, मैं टैक्स इंटरेस्ट के साथ पे करके प्रॉपर ऑफिसर को इन्फॉर्म कर सकता हूं। या फिर और मेरे पास एक और चॉइस है, मैं अपना एक्सप्लेनेशन सबमिट कर दूं regarding non acceptance of discrepancy. मैं नहीं मानता मैंने कोई गड़बड़ की है, मैं आपको उसका एक्सप्लेनेशन दे सकता हूं, तो दे दो। अब क्या होगा, अब आपके रिप्लाई पे डिपेंड करता है वो क्या एक्शन लेगा प्रॉपर ऑफिसर। तो ध्यान से सुनना, प्रॉपर ऑफिसर अब आपके खिलाफ एक्शन लेगा। क्या देखो, वेयर द एक्सप्लेनेशन और इंफॉर्मेशन सबमिटेड एक्सेप्टेबल है, या तो सब कुछ सही निकलेगा या गड़बड़ निकलेगा। अगर सही निकलेगा तो वो आपके अगेंस्ट और कोई एक्शन नहीं लेगा, मैटर क्लोज। ध्यान से सुनना आगे। बट अगर आपका एक्सप्लेनेशन अच्छा नहीं लगा उसको, या फिर आपने गलती तो मान ली लेकिन आपने करेक्टिव मेजर नहीं लिया, वैसे केस में प्रॉपर ऑफिसर आपके खिलाफ 4 कार्रवाई में से कुछ भी कर सकता है। क्या क्या? पहला, ऑडिट करेगा वो आपका। दूसरा, वो आपका स्पेशल ऑडिट कंडक्ट करवाएगा। थर्ड, आपका इंस्पेक्शन सर्च सीजर के प्रोविजन आप पर लगा देगा, मतलब किया जाएगा आपका इंस्पेक्शन सर्च एंड सीजर। और लास्ट, वो आपके अगेंस्ट डिमांड की प्रोविजन लगा देगा, सेक्शन 73 74 डिमांड का प्रोविजन लगा देगा, मतलब नोटिस वोटिस भेज के आपको डिमांड करेगा। ये सब किया जाएगा आपके अगेंस्ट अगर आपने एक्सप्लेनेशन अच्छा नहीं दिया या आपने डिस्क्रिपेंसी मानने के बावजूद करेक्टिव मेजर नहीं लिया तो। यही है स्क्रूटनी ऑफ रिटर्न्स का टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक हमारा assessment of non filers of return, मतलब सिंपल जो लोग अपने जीएसटी के रिटर्न्स नहीं लगाते उनका असेसमेंट, इसको बेस्ट जजमेंट असेसमेंट भी बोलते हैं। आइए समझते हैं। Where a defaulting taxable person fails to file a return within a period of 15 days of the notice जो पीओ देता है आपको रिटर्न लगाने का, इसका मतलब ये हुआ होगा कि आप जीएसटी के रिटर्न्स अपने नहीं लगा रहे हैं, प्रॉपर ऑफिसर ने आपको नोटिस दिया और 15 दिन का समय दिया था रिटर्न लगा दो, उसमें भी आपने नहीं लगाया, तब प्रॉपर ऑफिसर प्रोसीड करेगा एसेस करने के लिए।
Tax liability to the best of his judgement, मतलब वो बेस्ट जजमेंट असेसमेंट करेगा आपका। क्या बेसिस पर? Taking into account all the relevant material available और गैदर्ड, जो जानकारी उसके पास है या जो उसने गैदर की उसके बेसिस पर आपका एक बेस्ट जजमेंट असेसमेंट वो कर सकता है। आगे समझना, तो ये सब काम तो पीओ करता है। अब बात करते हैं कमिश्नर को भी यहां पर एक पावर है। आपका जब best judgement assessment order, best judgement assessment चल रहा होता है उस दौरान कमिश्नर को लॉ ने पावर दिया कि वो प्रोविजनल अटैचमेंट कर सकता है आपकी प्रॉपर्टी का। अब आप पूछेंगे प्रॉपर्टी का प्रोविजनल अटैचमेंट वो क्यों करेगा? देखो सिंपल है, आप अपने रिटर्न्स नहीं लगा रहे हैं, टैक्स नहीं दे रहे हैं, गवर्नमेंट को डर है ये कल को भाग गया तो एक काम करो, इसका असेसमेंट चल रहा है उस दौरान अगर लग रहा है टैक्स वैक्स आएगा तो इसकी प्रॉपर्टी को प्रोविजनली अटैच कर लो ताकि ये गायब हो तो इसकी प्रॉपर्टी से हम रिकवर कर ले। इसीलिए आगे बढ़ते हैं। Assessment order shall be issued by PO within a period of 5 year from the due date for furnishing of relevant annual return. अब पीओ आपका बेस्ट जजमेंट असेसमेंट का ऑर्डर कब तक पास करता है? ये असेसमेंट ऑर्डर पास करने की बात कर रहा है। कब तक? रेलेवेंट एनुअल रिटर्न का ड्यू डेट से 5 साल, मतलब जिस साल के आप रिटर्न्स नहीं लगा रहे उस साल का जो एनुअल रिटर्न का ड्यू डेट होगा, मान लीजिए 22-23 के आपने रिटर्न्स नहीं लगा रहे तो 22-23 का एनुअल रिटर्न का ड्यू डेट होगा 31 दिसंबर 2023, वहां से 5 साल मतलब 31 दिसंबर 2028 तक ये असेसमेंट ऑर्डर कभी भी पास हो सकता है। अच्छा सर, असेसमेंट ऑर्डर पास होने के बाद रजिस्टर्ड पर्सन को वो ऑर्डर की कॉपी मिलेगा, अब वो क्या करेगा? सुनो, registered person within 30 days of the service of this order required to, law कह रहा है रजिस्टर्ड पर्सन को करना पड़ेगा 30 दिन में एक वैलिड रिटर्न फर्निश करना है, साथ में टैक्स देना है। अब बताइए, लॉ ने ये कह तो दिया, लेकिन रजिस्टर्ड पर्सन हो सकता है फर्निश करे, हो सकता है फर्निश ना करे, दो पॉसिबिलिटी है। आइए एक एक करके जानते हैं। अगर फर्निश कर दिया तो ये असेसमेंट का ऑर्डर विड्रॉ कर लिया जाएगा कि बेस्ट जजमेंट असेसमेंट का ऑर्डर कोई काम का नहीं, हम हटा रहे हैं, आपकी लाइबिलिटी बट आएगी अभी भी, ऑब्वियसली असेसमेंट ऑर्डर खाली विड्रॉ हुआ है, आपकी लाइबिलिटी नहीं हटाई गई है। इधर आइए, अगर आपने रिटर्न इस 30 दिन में नहीं लगाया तो प्रॉपर ऑफिसर आपके अगेंस्ट एक तो रिकवरी करेगा और आपका रजिस्ट्रेशन को भी कैंसिल कर देगा। एक बार और समझ लेते हैं फटाफट। देखो, अगर आप अपने रिटर्न्स नहीं लगाते, प्रॉपर ऑफिसर आपको नोटिस देगा, 15 दिन का समय देगा, बोलेगा रिटर्न लगाओ। उस 15 दिन में भी अगर आपने रिटर्न नहीं लगाया तो प्रॉपर ऑफिसर जो मटेरियल उसके पास है और जो वो गैदर किया उसके बेसिस पर आपका एक बेस्ट जजमेंट असेसमेंट करके आपकी टैक्स लायबिलिटी डिटरमाइन करेगा। ध्यान से सुनना आगे। और उस दौरान कमिश्नर आपकी प्रॉपर्टी को प्रोविजनली अटैच कर सकता है। अब बेस्ट जजमेंट असेसमेंट का ऑर्डर कब तक पास होता है? रेलेवेंट एनुअल रिटर्न का ड्यू डेट से 5 इयर्स में आपका बेस्ट जजमेंट असेसमेंट का ऑर्डर पास होता है। और इस ऑर्डर के पास होने के बाद रजिस्टर्ड पर्सन को 30 दिन में जैसे ही ये कॉपी मिलेगी ऑर्डर की, वहां से 30 डेज में रिटर्न फाइल करके टैक्स वगैरह का पेमेंट कर देना चाहिए। अगर वो कर देता है तो ये ऑर्डर विड्रॉ कर लिया जाएगा, लाइबिलिटी खाली आपकी कंटिन्यू रहेगी। लेकिन अगर आप उस 30 डेज में अपना रिटर्न नहीं लगाते हो तो आपका, ध्यान से सुनना आप, अब आपके अगेंस्ट रिकवरी की जाएगी और आपका रजिस्ट्रेशन भी कैंसिल हो सकता है। ये हो गया पूरा प्रोसेस। आगे बढ़ते हैं, section 63 next, assessment of unregistered persons. अब आप पूछेंगे best judgement assessment sir unregistered लोगों का क्यों होगा? ध्यान से समझना, लॉजिक पहले ही पैराग्राफ में। अगर आप टैक्सेबल पर्सन है, इसका मतलब ये हुआ आप टैक्सेबल पर्सन तो अब रजिस्ट्रेशन नहीं लिया, आप लायबल थे और रजिस्ट्रेशन नहीं लिया, या फिर ध्यान से सुनना, आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर दिया गया था, मतलब दो केसेस, या तो आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया या फिर आप रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल थे और लिया नहीं। वैसे लोग अगर टैक्स को नहीं पे करेंगे गवर्नमेंट को तो उनका भी बेस्ट जजमेंट असेसमेंट होगा सेक्शन 63 में। क्या होगा देखो, proper officer may proceed to assess his tax liability to the best of his judgment for the relevant tax period after issuing a notice and giving 15 days time to furnish reply. Simple word में प्रॉपर ऑफिसर को ऐसा कोई भी आदमी मिलता है जिसको रजिस्ट्रेशन लेना था लिया नहीं, या फिर रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया लेकिन उसके बाद भी कोई टैक्स का पेमेंट उससे लेना है, तो उस केस में प्रॉपर ऑफिसर आपको एक नोटिस देगा, 15 दिन का समय देगा कि आप अपना रिप्लाई फर्निश कर सकते हो। और उसके बाद असेसमेंट ऑर्डर प्रॉपर ऑफिसर 5 साल में पास कर सकता है रेलेवेंट एनुअल रिटर्न का ड्यू डेट से। टाइम लिमिट ऊपर वाले असेसमेंट ऑर्डर की तरह ही है, तो इस प्रोविजन में ज्यादा कुछ नहीं है। कब होता है ये वाला असेसमेंट, बस इतना जान लो। सर कोई आदमी रजिस्ट्रेशन के लिए लायबल है लिया नहीं, या फिर ध्यान से सुनना, या फिर कोई आदमी का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया स्टिल उसकी कुछ लायबिलिटी आ रही है उस केसेस। आगे बढ़ते हैं, next point, summary assessment in certain special cases. कुछ केसेस में समरी असेसमेंट भी किया जाता है। It's not जो पीछे पड़े वो असेसमेंट है उससे टोटली अलग है, क्या है समझाता हूं। It can be initiated to protect the interest of revenue. Department अपने इंटरेस्ट को बचाने के लिए असेसमेंट करता है, बट इसके लिए प्रीवियस परमिशन लेना पड़ेगा एडिशनल कमिश्नर और ज्वाइंट कमिश्नर का। मतलब बिना एडिशनल कमिश्नर ज्वाइंट कमिश्नर के परमिशन के बिना समरी असेसमेंट नहीं किया जा सकता। आगे सुनना, व्हेन, कब किया जाता है ये असेसमेंट। ऑफिसर के पास एविडेंस है कि कोई टैक्सेबल पर्सन की कोई जीएसटी की लायबिलिटी आ गई है, एंड उनके पास सफिशिएंट ग्राउंड्स भी है कि अगर हमने डिले किया पासिंग एन असेसमेंट ऑर्डर तो it will may adversely affect the interest of revenue, मतलब डिपार्टमेंट का इंटरेस्ट को एडवर्सली अफेक्ट कर सकता है। ऐसे केस में किया जाता है समरी असेसमेंट। सर अभी भी पूरा क्लियर नहीं, एक बार और समझाइए, मैं समझाता हूं। डिपार्टमेंट के ऑफिसर को कहीं से जानकारी मिलेगी कोई बड़ा सप्लाई का ट्रांजेक्शन हुआ है और अगर उसका हमने टाइम लिमिट टाइम रहते हुए असेसमेंट ऑर्डर पास करके टैक्स वैक्स नहीं मांगा तो फिर उस केस में हमको नुकसान हो सकता है, वो पर्सन गायब हो सकता है। ऐसे केस में किया जाता है समरी असेसमेंट। आइए तो मैं बोल्ड कर देता हूं वर्ड, आपको समझ आ जाएगा। ऑफिसर के पास एविडेंस है कि आपकी जीएसटी की लायबिलिटी आ गई है एंड उनके पास ग्राउंड्स भी है सफिशिएंट कि अगर डिले हुआ इन पासिंग ऑर्डर तो इससे अफेक्ट होगा रेवेन्यू। ऐसे केस में वो करते हैं आपका समरी असेसमेंट। अब बात करते हैं इसका नेक्स्ट प्रोविजन क्या है। समरी असेसमेंट ऑर्डर को मे बी विड्रॉन, विड्रॉ किया जा सकता है, मे बी विड्रॉन कौन करेगा? एडिशनल कमिश्नर, ज्वाइंट कमिश्नर। मतलब एडिशनल कमिश्नर ज्वाइंट कमिश्नर के परमिशन से ही असेसमेंट होता है और वो लोग इस ऑर्डर को विड्रॉ भी कर सकते हैं। कब? Number 1, application filed by the taxable person for withdrawal within 30 days from the date of receipt of order. मतलब मैं टैक्सेबल पर्सन हूं, मेरे को समरी असेसमेंट का ऑर्डर आज मिला तो मैं यहां से 30 डेज में अप्लाई करूंगा और बोलूंगा प्लीज ये समरी असेसमेंट ऑर्डर को कैंसिल कीजिए, मैं अपने टैक्स वगैरह सब नॉर्मल प्रोसेस में देने को रेडी हूं, तो वो विड्रॉ कर लेंगे। और ऑन हिज ओन मोशन वो लोग खुद से भी समरी असेसमेंट ऑर्डर को विड्रॉ कर सकते हैं, एडिशनल कमिश्नर, ज्वाइंट कमिश्नर, अगर उनको पता चला कि ये ऑर्डर एरोनियस है एंड इसकी जगह हम फॉलो करेंगे प्रोसीजर ऑफ सेक्शन 73 74, मतलब show cause notice and demand. Simple word में दो केसेस में आपका समरी असेसमेंट ऑर्डर पास होने के बाद विड्रॉ कर लिया जाता है। पहला, टैक्सेबल पर्सन ही अप्लाई करके, कब तक अप्लाई करेगा, जिस दिन उसको ऑर्डर का कॉपी मिलेगा वहां से 30 डेज में अप्लाई करके इस ऑर्डर को विड्रॉ करा सकता है। और दूसरा केस में commissioner, additional commissioner, joint commissioner suo motu summary assessment order को विड्रॉ कर लेंगे अगर उनको लगता है कि ये ऑर्डर एरोनियस हो सकता है एंड उनको लग रहा है इससे बेटर होगा हम प्रोसीजर सेक्शन 73 74 का फॉलो करें तब। तो आइए हो गया। लास्ट इसके अंदर एक नोट है, उसको क्लियर करता हूं और फिर हम नेक्स्ट पार्ट में आएंगे। सुनो नोट क्या है। नोट है कि कोई टैक्सेबल पर्सन अगर नहीं पता चल रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल बड़ा सप्लाई हुआ है और उसका गुड्स किसी वेयरहाउस में मिला, जाकर पता किया तो पता चला ये गुड्स जिसका है, जो इस गुड्स का मालिक है टैक्सेबल पर्सन, वो मिल नहीं रहा है, वो गायब है, तब उस केस में वो गुड्स जहां मिला जिसके पास, उसी को मान लिया जाएगा taxable person. In simple word, किसी के वेयरहाउस में अगर आपका गुड्स मिला और आप गायब है तो जो वेयरहाउस कीपर होगा मान लिया जाएगा वही है इस गुड्स का टैक्सेबल पर्सन। तो यही लिखा हुआ नोट, अब आप इसको एक बार सेल्फ पढ़ लेना। तो इसके साथ ही असेसमेंट का टॉपिक हो गया ओवर।